गर्भवदी मेहलाओं के लिए पोश्टिक शाकाहरी खानों पर बने स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है। इस टुटोरियल में हम सीखेंगे गर्भावस्ता के दोरान पोशक तत्वों से भरपूर आहार का महत्व, कुछ शाकाहरी आहार बनाने के तरीके, इन आहारों की पोशक सामगरी सबसे पहले गर्भावस्ता के दोरान पोशन के महत्व को समझते हैं। गर्भवस्ता के दोरान महला में शारिरिक और हार्मोन के परिवर्तन होते हैं शरीर की पोशन संभंधी जरूरते बढ़ जाती है महला जो खाती है वह बढ़ते भृण के लिए भी पोशन का स्त्रोथ है इसलिए गर्भवती महलाओं को पोश्टी खाना खाना चाहिए खाना प्रोटीन, अच्चे फैट, विटमीन और खनीजों से भरपूर होना चाहिए यह गर्भवस्ता के दोरान किसी भी तकलीफ को होने से बचाएगा उदाहरन स्वरूप, गर्भवस्ता में मधुमेह, उच्च रक्तचाप, एनिमिया यह मतली और कब से राहत दे सकता है परियाप्त पोशक तत्वों का सेवन न करने से धृण का विकास रुख सकता है समय से पहले प्रसव और जन्म के समय कम वजनवाले शिशु होने की संभवना बढ़ सकती है इसलिए गर्भवस्ता के दोरान पोशक तत्वों से भरपुर आहार खाने की सला दी जाती है अच्छे खाने के अलावा परियाप्त मात्रा में पानी पीना जरूरी है पानी पेशाप के इन्फेक्शन के खत्रे को कम करने में मदद करता है यहाँ कब्स को भी कम करता है इसलिए रोजाना आठ से दस गिलास पानी जरूर पिए गर्भावस्ता के दोरान शराब, ड्रग्ज और धुम्रपान से बचना चाहिए इससे गर्भपात और समय से पहले शिशू के जन्म का खत्रा बढ़ जाता है पौश्टी काहार खाने के अलावा इसका शरीर द्वारा सोग जाना भी जरूरी है खाने में ओक्सलेट्स, फाइटेट्स और टेनिन्स जैसे हानिकारक तत्व भी होते है इनसे शरीर पोशक तत्वों को नहीं सोग पाता है खाना पकाने के विभिन्न तरीकों से पोशक तत्वों का सोग जाना बढ़ाया जा सकता है उदाहरन स्वरूप, भीगोना, अंकुरीत करना, भूनना और खमिर उठाना भाप में पकाना, भूनना और उबालना कुछ अन्यवदाहरन है खाना बनाना शुरू करते है अंकुरीत लोबिया के कटलेट बनाने के लिए जरूरी सामगरी है एक चोथाई कप अंकुरीत लोबिया, एक चोथाई कप चोलाई के पत्ते, एक छोटा कटा प्याद, एक चोथाई कप भूना बेसन और एक छोटा चमच अद्रक लहसून की पेस्ट आपको मसालों की भी जरूरत होगी जैसे एक चोटा चमच धनिया पावडर, एक चोथाई चोटा चमच हल्दी पावडर और एक चोथाई चोटा चमच मिर्च पावडर अन्य जरूरी सामगरी है पाव छोटा चमच करी पत्तों का पावडर पाव छोटा चमच सहजन के पत्तों का पावडर और पाव छोटा चमच दानों और बीजों का पावडर इन पावडरों को बनाने के बारे में अन्य टुटोरियल में बताया गया है अधिक जानकारी के लिए क्रुपया हमारी वेबसाइट पर जाएं आपको इनकी भी जरुरत होगी एक बड़ा चमच तेल या घी और स्वाद अनुसार नमक शुरू करने से पहले मैं आपको लोविया को अंकुरित करने का तरीका बताऊंगी लोविया को धोए और राद भर या 6-8 घंटों के लिए पानी में भीगो दे बाद में पानी को निकाल दे और इसे एक साफ मलमल के कपड़े में बांध दे इसे 6-8 घंटों के लिए किसी गर्म जगा पर रख दे और इसे अंकुरीत होने दे इसी तरह आप चने, सोया बीन, मोट को भी अंकुरीत कर सकते है अब कटलेट तैयार करते है अंकुरीत लोबिया को एक कब पानी के साथ 2 सीटी तक प्रेशर कूकर में पकाए पकने के बाद थंडा करने के लिए रख दे थंडा होने पर लोबिया को घोटे तेल के अलावा बाकी सामगरी को घोटे हुए लोबिया के साथ मिलाए मिश्रन को छोटे-छोटे हिस्सों में बाटे और छोटे-छोटे चपते कटलेट बना ले अब पैन में थोड़ा सा तेल डाले, हलका भूरा होने तक कटलेट को दोनों तरफ से फ्राई करे अंकुरित लोबिया के कटलेट तयार है इस पाककृती में प्रोटीन, अच्छा फैट, कैल्शियम, मैगनेशियम और पोटैशियम होता है इसमें आईरन, जिंक और फोलेट जैसे अन्य पोशक तत्व भी भरपूर होते है लोबिया की जगह आपके इलाके की अन्य पलियों का इस्तमाल आप कर सकते है उदाहरन स्वरूप, चना, सोया बीन और मोठ डाल चौलाई के पत्तों की जगह अन्य हरी पत्तेदार सबजियों का भी इस्तमाल कर सकते है उदाहरन स्वरूप, पालक, मेथी के पत्ते, अगेती के पत्ते, सहजन के पत्ते अब अगला सीखते है कई डालों से बना उतप्पम इसको बनाने के लिए हमें जरूरत होगी एक बड़ा चमच अरहर दाल, एक बड़ा चमच मूंग दाल, एक बड़ा चमच चना दाल, दो बड़ा चमच उड़त दाल, एक बड़ा चमच सावा और एक बड़ा चमच कुटकी अन्य जरूरी सामगरी है एक बड़ा चमच कटा हुआ टमाटर, एक बड़ा चमच कटा हुआ गाजर, एक बड़ा चमच कटा हुआ शिमला मिर्च, एक बड़ा चमच कटा हुआ प्याज, एक छोटा चमच अद्रक लहसुन पेस्ट और एक छोटा चमच मेथी दाना जरूरी मसाले है आधा छोटा चमच धनिया पावडर, आधा छोटा चमच जीरा पावडर और आधा छोटा चमच लाल मिर्च पावडर अन्य जरूरी सामगरी है पाव छोटा चमच दाने और बीजों का पावडर, पाव छोटा चमच सहजन के पत्तों का पावडर और पाव छोटा चमच करी पत्तों का पावडर, एक बड़ा चमच तेलिया घी और स्वाद अनुसाल नमक बनाने का तरीका सबसे पहले सभी डाल, सावा और कुटकी को अच्छी तरह से धोए और रात भर भीगो कर रखे आप या तो उन्हें अलग-अलग या सभी को एक साथ भीगो सकते हैं मेथी के दानों को भी भीगो दे फिर दाले, सावा और कुटकी को पीस कर मुलायम घोल बना ले मेथी के दानों को दालों के साथ ही पीसे इसे खमीर के लिए रात भर किसी गर्म जगह पर ढख कर रखे पेस्ट के फुलने के बाद अन्य सामगरी डाले और अच्छी तरह मिलाए लोहे के पैन में तेल या घी लगाए पेस्ट को पैन में गुला का राकार में डाले और उत्तपम बनाए धीमी आज पर दोनों तरफ से पकने दे पकने पर गर्मा गरम परोसे यह प्रोटीन अच्छे फैट, विटामिन ए, कैल्शियम और मैगनेशियम से भरपूर है इसमें आइरन, जिंक, फोलेट और फॉस्परस जर से पोशक तत्व भी भरपूर है अब हम आखिरी सीखेंगे भाप में पकाई हुई लोकी की पकोडिया इसे बनाने के लिए आपको चाहिए तीन चोथाई कप कद्दुकस की हुई लोकी दो बड़ा चमच अंकुरित ज्वार, दो बड़ा चमच अंकुरित बाजरा और एक बड़ा चमच भूना बेसन आपको इसकी भी जरूरत होगी एक बड़ा चमच कटी हुई धनिया की पत्तियां, एक बड़ा चमच भुनी मुंपली का पावडर और एक छोटा चमच तील अन्य जरूरी सामगरी है पाव छोटा चमच हल्दी पावडर, पाव छोटा चमच धनिया पावडर, पाव छोटा चमच मिर्च पावडर, पाव छोटा चमच सहजन के पत्तों का पावडर, पाव छोटा चमच करी पत्ते का पावडर, एक बड़ा चमच तेल या घी और स्वाद अनुसाल नमक पहले बताई गए तरीके के अनुसार ज्वार और बाजरा को अंकुरित करे कृपया ध्यान दे कि विभिन्न सामगरियों को अंकुरित होने में अलग-अलग समय लगता है इस खाने के लिए ज्वार और बाजरा समान समय में अंकुरित होंगे अंकुरित होने पर इन्हें धीमी आज़ पर भुने उन्हें ठंडा होने दे फिर इनका दरदरा पाउडर बनाए तेल और तील को छोड़ कर बाकी सभी सामगरी को मिला ले यदि लोई बनाने के लिए अवशक हो तो एक से दो छोटे चमच पानी डाले अपनी हतेलियों पर तेल लगाए लोई से दो लंबी पकोड़ी बनाए अब कुकर में पानी डाले प्लेट रखने के लिए कुकर में अंदर छोटा सा स्टैंड रखे इन पकोड़ों को प्लेट पर प्रेशर कुकर में रखे धक्कन पर सीटी लगाए बिना इन्हें 15 से 20 मिनट तक पकाए इन्हें ठंडा होने दे और 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दे फिर इन्हें गोलाकार में काट ले अब पैन में थोड़ा तेल डाले पकोड़ों को पैन पर रखे और दोनों तरफ से सेंक ले यह पका करे कि वे कुरकुरे और सुनेरे हो गए है निकाले और भुने तिल से सजाए और परोसे यह पाककृती प्रोटीन, फैट, कैल्शियम, आईरन, जिंक और फोलेट से भरपूर है यह विटामिन A और विटामिन C जैसे विटामिन का बहुत अच्छा स्त्रोथ है इसी के साथ यह टुटोरियल समाप्थ होता है हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद